सो हेलो फ्रेंड्स, मैं आशीष आपका स्वागत करता हूं एक और नए और Amazing वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ये ख़राब हो चुके लतर से, जो कि एकदम ख़राब ख़त्म बर्बाद हो चुके होते हैं, उनसे एक कुछ नया करके दिखाऊंगा। मतलब आप इसका यूज जो है कैसे कर सकते हैं और आप इसे बहुत ही अच्छे अच्छे जगहों पर लगा सकते हैं। इसके जो एलईडीज़ वगैरह होते हैं वो नहीं ख़राब होते हैं, तो उनको निकाल कर आप कैसे यूज कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊँगा। तो मेरे पास ये जो ख़राब लतर है वो पड़ा हुआ था जिसका मैं यूज कर रहा हूँ। I hope कि आपके पास भी ऐसा तो ख़राब ज़रूर ही पड़ा होगा जो कि अब रिपेयर नहीं हो सकता। आप हालांकि इसे रिपेयर कर सकते हैं, लेकिन ये पूरी तरह से अब ख़राब हो चुका है, ये रिपेयर नहीं हो सकता। लेकिन इसकी जो एलईडीज़ वगैरह हैं वो नहीं ख़राब होती हैं। मतलब कि ये जो सीरीज़ में लगे होते हैं, दो तीन एलईडीज़ ख़राब हो गई, तार वार ख़राब हो जाता है, लेकिन इसकी जो एलईडीज़ है वो नहीं ख़राब होती। तो चलिए इसके जो एलईडीज़ हैं हम कुछ निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर जो एलईडी है आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक एक एलईडी है, उसको आप कैंची से या फिर कटर से जो है काट कर निकाल सकते हैं, जैसे कि मैं निकाल रहा हूं, और आप इसका यूज कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से ये जो है हमारे पास इसके जो एलईडीज़ वगैरह है उसको निकाल लेते हैं। सिर्फ एलईडीज़ की ही ज़रूरत पड़ेगी, उसको हम निकाल लेते हैं। और फिर मैं जब निकाल लूँगा, हम यहाँ पर 10 से 15 जो है एलईडी जो है निकाल लेते हैं। आप चाहो तो सभी को निकाल कर यूज कर सकते हो, जो एलईडीज़ हैं वो नहीं ख़राब हुई होंगी। तो यहाँ देखिए मैंने 15 एलईडी जो है निकाल कर रख लिया है। अब चलिए हमें जो है एक कटर चाहिए। आप देख सकते हैं ये जो है कैंची, चाकू, आप कोई भी चीज़ इसके जगह पे यूज कर सकते हैं। जो एलईडी है ऊपर का हिस्सा थोड़ा सा जहाँ पे इसको जो है मोल्ड किया गया रहता है, मतलब कि कवर चढ़ाया गया रहता है, वहीं से थोड़ा सा उसको क्रैक करके और हमें निकालना होगा। तो यहाँ पर आपको जो है दो टर्मिनल मिल जाएंगे, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जो एलईडी है दो टर्मिनल मिल जाएंगे। एकदम सड़ा हुआ ये जो है कब से पड़ा हुआ था, कितने दिनों से जो है इसके जो टर्मिनल है उसमें रस्ट लग चुका है, सभी टर्मिनलों में जो है रस्ट लग चुका है, लेकिन फिर भी हम इसका यूज करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं इसके जो टर्मिनल है वो अब अधिक मजबूत नहीं रह गए हैं, क्योंकि जो इसके इसमें जो है रस्ट लग चुका है। तो चलिए इसको हम निकाल लेते हैं और जो इसका कवर है थोड़ा सा हम हटा लेते हैं। तो ये देखिए ये जो एलईडीज़ हैं हमने सभी के कवर भी जो है निकाल लिए हैं ताकि इसमें वायर जो है अच्छे से लगा सकें। यहाँ पर देख सकते हैं आप, थोड़ा सा मैं जूम करके भी आपको दिखा दिया कि आप अच्छे से देख लें। और इसी तरह आपको निकाल लेना है अगर आपको यूज़ करना है तो, क्योंकि इसमें जो वायर जुड़े होते हैं वो जो वायर होते हैं वो थोड़े ठीक नहीं होते हैं। तो यहाँ पर मल्टीमीटर लेते हैं, उसको हम कंटिन्यूटी पर डालते हैं। आप चाहो तो बैटरी से भी चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं चेक कर रहा हूँ कि कौन सी एलईडी जो है ठीक है कौन सी नहीं। या वैसे यहाँ पर सारी एलईडी ठीक ही होंगी, मुझे तो पक्का यकीन है, क्योंकि अब यहाँ पर देख सकते हैं आप कि ये जो एलईडी है वो जल रही है। तो अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो आप कोई भी बैटरी से इसकी पोलैरिटी चेक कर सकते हो कि कौन पॉजिटिव है कौन नेगेटिव है और कौन सी एलईडी ठीक है। तो यह देखिए मैंने दो वायर लिया है, एक येलो वायर लिया है जिसमें कि मैं नेगेटिव वाले सभी लेग कनेक्ट करूंगा। ये जो हमारी एलईडीज़ है जो हमने झालर में से निकाला है उसके सभी जो नेगेटिव लेग है येलो वाले में कनेक्ट करूंगा और पॉजिटिव लेग है जो कि रेड वाले में कनेक्ट करूंगा। तो ये थोड़ा जो वायर है वो थोड़ा सा सॉफ्ट है, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो एक एलईडी हम लेते हैं और थोड़ा सा इसे खींचने पर, जैसे ऐसे खींच रहे हैं तो इसका जो कवर है वो निकल जाएगा। और यहीं पर हम जो है एलईडी के पॉजिटिव और नेगेटिव लेग को कनेक्ट करेंगे। जैसा कि आपको मैंने बताया कि आप चेक करके जो है कनेक्ट कर सकते हो, या फिर जब आप एलईडी में देखोगे तो जो बड़ा वाला हिस्सा रहेगा एलईडी का वो जो है नेगेटिव रहेगा और छोटा वाला जो हिस्सा रहता है एलईडी के अंदर देखने पे वो जो है पॉजिटिव रहता है। तो वैसे भी आप देखकर एलईडी को सीधा सीधा देखकर भी आप पहचान सकते हो इसकी पोलैरिटी को। तो जैसा कि आप देख रहे हैं इसको मैंने एलईडी में ऐसे लगा दिया है, आपको भी ऐसे ही लगा लेना है। तो जैसा कि मैंने लगाया है ऐसे ही मैंने पांच ऐसे लाइन से लगा दिया है और सभी पैरेलल में लगाया है, मतलब कि सभी के नेगेटिव वाले लेग जो है एक तरफ किया है मैंने और सभी के पॉजिटिव वाले लेग जो है एक तरफ किया है, सीरीज में नहीं किया है मैंने। तो यहाँ पर आपने देखा ही मैंने कहीं भी इसे सोल्डरिंग नहीं किया। तो यहाँ पर मैं टेप ले रहा हूँ ताकि इसके पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल पर लगा सकूँ, ताकि दो जो दोनों है एक दूसरे में शॉर्ट ना हो। तो चलिए एक एक करके इस ये जो हमारे एलईडी के सभी टर्मिनल है उन दोनों को एक साथ चिपका देते हैं, मतलब एक साथ नहीं अलग अलग, एक साथ लगाएंगे तो जो है शॉर्ट हो जाएगा। तो अलग अलग करके चिपका देता हूँ और इसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कि जो हमारी एलईडी है सभी एलईडी में जो है टेप मैंने लगा दिया है। आप चाहो तो किसी भी चीज़ से चिपका सकते हो। तो यहाँ पर चलिए आगे बढ़ते हैं और और मैंने यहाँ पर इसी प्रोसेस से दो तैयार कर लिया है। आप चाहो तो कितने भी तैयार कर सकते हो, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि बैटरी से ही चलाना है तो बैटरी से जो है ठीक ठाक ये जले, इसलिए आप पाँच छः तक लगा सकते हो। मतलब कि इसमें पाँच लगे हैं तो पच्चीस पच्चीस एल ई डी, पच्चीस या फिर तीस एल ई डी जो है तक जला सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो मैंने यहाँ पर दो तैयार किया है जैसा कि आप देख सकते हैं। चलिए इसको मैं अब जलाकर दिखाता हूँ। तो इसके बाद मैंने जो है ये दो और वायर लिए हैं और उसके जो है कवर हटा लिए हैं और दोनों जो एलईडी है, दोनों एलईडी में से आपको ध्यान होगा कि दो दो वायर आ रहे हैं, ठीक है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, और दूसरे में से भी एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। तो मैंने एक जो है वायर लिया है, मतलब दो वायर लिया है, येलो जो है नेगेटिव के लिए और जो रेड है वो पॉजिटिव के लिए। तो ये वायर से मैं दोनों को ही पावर देने के लिए वायर कनेक्ट कर लूँगा। आपको कुछ करना नहीं है, दो वायर लेना है और जो उसका रेड है वो इस वायर के साथ और जो उसका जो येलो है वो इसके येलो के साथ कनेक्ट कर देना है, यानी कि पॉजिटिव नेगेटिव को सीधा सीधा आपको पैरेलल में ही करना है, जैसा कि मैं कर रहा हूँ, करके टेप लगा दे रहा हूँ ताकि मैं इसे कहीं दूर पे टांग सकूँ, इसलिए मैंने यह ऐसा किया है। तो चलिए यहाँ पर मैंने टेप वेप लगा दिया है। अब चलिए इसको मैं अब टांग कर दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप चाहो तो ऐसे दो तीन चार पाँच छः भी बनाकर ऐसे टांग सकते हो, बहुत ही अच्छा ये काम करने वाला है। आप पुराने झालर का ऐसे यूज कर सकते हो, उसे फेंकने से तो अच्छा है कि उसकी एलईडी जो है निकाल कर यूज किया जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक बैटरी ले ली है और बैटरी के पॉजिटिव को इसके पॉजिटिव में कनेक्ट करना है, नेगेटिव को इसके नेगेटिव में कनेक्ट करना है और ये जो है चालू हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं येलो को येलो को येलो में और रेड को रेड में, मतलब कि पॉजिटिव को पॉजिटिव में, नेगेटिव को नेगेटिव में कनेक्ट करते हैं, ये जो है चालू हो गया। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप एलईडी जो है काफ़ी ब्राइट है। अभी मैं आपको जो लाइट है वो ऑफ करके दिखाता हूँ। एलईडी जो है काफ़ी ज़्यादा ब्राइट जो है जल रही है। चलिए मैं थोड़ा सा यहाँ पर अंधेरा करता हूँ, तो अंधेरे में आप देख सकते हैं कि जो एलईडी है वो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और आपको आ, मैं बता दूं कि ये बैटरी से ही चल रहा है और बैटरी से इतनी जो रोशनी है काफ़ी है। यहाँ पर 10 एलईडी जो है। तो आई होप कि आपको ये आइडिया अच्छा लगा होगा। तो आप भी ऐसे दिवालियों पे ख़राब हो चुके चीज़ों का रीयूज कर सकते हैं, उसे फेंकने से अच्छा है कि उससे कुछ अच्छा बना लिया जाए। तो आपको ये हमारा आइडिया पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कैसे ही नए और Amazing वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। हैप्पी दिवाली।